नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह में दो बार एकादशी तिथि आती है। एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने का विधान है। वहीं साल में दो बार पुत्रदा एकादशी का व्रत रखा जाता है, पहला पौष माह में और दूसरा सावन माह में। मान्यता है कि अगर इस दिन निसंतान दंपति व्रत रखकर भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा अर्चना करे तो उन्हें जल्द ही योग संतान की प्राप्ति होती है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2024 में Paush Putrada ekadashi कब है, 20 या 21 january को एकादशी की तिथि क्या रहेगी, व्रत की विधि क्या है, व्रत की कथा क्या है और पारण का समय क्या रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी एकादशी व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। एकादशी व्रत के नियम दशमी की रात से ही आरंभ हो जाते हैं, इसलिए दशमी की शाम को सूर्यास्त से पहले सात्विक भोजन ग्रहण करें एवं सुबह सूर्यास्त से पहले उठकर पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान करना चाहिए। स्नान के पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करें और व्रत का संकल्प लें। पूजा के दौरान सबसे पहले एक कलश को लाल वस्त्र में लपेटकर उसकी पूजा करें। इसके पश्चात कलश के ऊपर भगवान विष्णु की तस्वीर को स्थापित करें। प्रतिमा की स्थापना के पश्चात घी का दीपक जलाएं, जल, पुष्प, चंदन, धूप, वस्त्र आदि अर्पित करें। भगवान विष्णु के मंत्रों का जाप करें, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें। पुत्रदा एकादशी व्रत की कथा को पढ़े या सुने। भगवान विष्णु को भोग लगाएं, भगवान विष्णु की आरती करें। अगले दिन द्वादशी तिथि पर शुभ मुहूर्त में व्रत का पारण करें। साल 2024 में Paush Putrada ekadashi 21 january 2024 दिन रविवार को है। पारण का समय रहेगा 22 january 2024 दिन सोमवार को सुबह सात बजकर चौदह मिनट से नौ बजकर इक्कीस मिनट तक। पारण तिथि के दिन द्वादशी समाप्त होने का समय रहेगा शाम के सात बजकर इक्यावन मिनट पर। एकादशी तिथि का आरंभ होगा 20 january की शाम सात बजकर छब्बीस मिनट पर और समाप्ति होगी 21 january की शाम सात बजकर छब्बीस मिनट पर। पौष पुत्रदा व्रत कथा के अनुसार प्राचीन समय में भद्रावतीपुरी में राजा सुकेतुमान राज करते थे। विवाह के काफी समय बाद भी राजा रानी संतान सुख से वंचित थे। एक दिन दुखी होकर राजा घोड़े पर सवार होकर गहन वन में चले गए और उस गहन वन में राजा भ्रमण करने लगे। वन में राजा को एक सुंदर सरोवर के पास वेद पाठ करते हुए मुनि दिखाई पड़े। राजा मुनियों के पास पहुंचे और उन्हें प्रणाम किया। मुनियों ने बताया कि हम विश्वदेव हैं, यहाँ स्नान के लिए आए हैं। राजा ने उनसे अपनी संतानहीनता का दुख बताया और इसका उपाय भी पूछा। मुनियों ने राजा से कहा कि आपने बड़े ही शुभ दिन ये प्रश्न किया है। आज पौष शुक्ल एकादशी तिथि है। इसके बाद मुनियों के द्वारा बताई गई विधि से राजा ने पुत्रदा एकादशी का व्रत रखा। इस व्रत के पुण्य से रानी ने कुछ ही समय बाद एक तेजस्वी पुत्र को जन्म दिया। होकर राजा का ये पुत्र धर्मात्मा और प्रजापालक हुआ। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।